Hello friends, welcome to Roshan Ki class YouTube channel. दोस्तों, आप सभी का आज की इस पाठ्य योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस पाठ्य योजना की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ यहाँ पे अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स की पाठ्य योजना। अगर इसी तरीके की वीडियो आपको डेली बेसिस पे देखनी है, इकोनॉमिक्स की पाठ्य योजना के अलावा आप लोगों को अन्य विषयों की पाठ्य योजना की ज़रूरत है, जैसे हिंदी की पाठ्य योजना, सामाजिक विज्ञान की पाठ्य योजना, भूगोल की पाठ्य योजना जिसमें आप देख सकते हैं इतिहास की, नागरिक शास्त्र की, साइंस की पाठ्य योजना, मैथ की पाठ्य योजना, कंप्यूटर की पाठ्य योजना, सभी विषयों की पाठ्य योजना यहाँ पे Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल आपको प्रोवाइड करता है बिल्कुल फ्री में। और आपको बस एक ही छोटा सा काम करना है, Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल पर जाना है, प्लेलिस्ट में जाना है, अपने जिस भी विषय की पाठ्य योजना देखनी है उस विषय की प्लेलिस्ट में जाके आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल फ्री में। देर नहीं करते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले यहाँ पे देखिए पाठ्य योजना संख्या लिखनी होती है, जिस पेज से आप पाठ्य योजना बनाना स्टार्ट करते हैं उसके बीचों बीच पे इस तरीके से पाठ्य योजना संख्या लिखनी होती है। उसका दिनांक डालना है यानी कि डेट लिखना है, जिससे ये पता चलता है आपने किस डेट में कौन सी पाठ्य योजना पढ़ाई। कक्षा यहाँ पे देखें तो आठवीं है, विषय अर्थशास्त्र का है, चक्र दूसरा है। चक्र को ही कालांश कहते हैं और दोनों का ये मतलब होता है जिस पीरियड में आप जाते हैं चैप्टर को पढ़ाने उस पीरियड की नंबरिंग करनी होती है। जैसे पहले पीरियड में गए तो पहला लिखिए, दूसरे पीरियड में गए तो दूसरा लिखिए। अवधि है चालीस मिनट का और प्रकरण है हमारा आज का मांग यानी कि डिमांड। अब इसके बाद आपका पहला लेसन प्लान का पहला हेडिंग आता है जिसको कहते हैं सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य हेडिंग के अंतर्गत आपका जो विषय होता है उसको पढ़ाने के बाद बच्चों को आप क्या सिखाना चाहते हैं, उनके अंदर किस प्रकार के ज्ञान का विकास करना चाहते हैं, उसके बारे में कम से कम तीन से चार पॉइंट, मैक्सिमम आठ से दस पॉइंट लिखना होता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए पहला पॉइंट है छात्राओं में। यहाँ पे सबसे पहले एक चीज़ सुधार लीजिएगा, कोई छात्र छात्रा मत लिखिए। वहाँ पे आप लिंग यहाँ पे रूढ़िवादिता दिखा रहे हैं कि आपको लग, यहाँ पे बस क्या बच्चियों को पढ़ा रहे हैं, ऐसा तो नहीं है, आपकी क्लास में हो सकता है छात्र भी हों। तो यहाँ पे छात्र छात्रा की जगह पे विद्यार्थी लिखिएगा, क्योंकि विद्यार्थी ये ऐसा शब्द है जो इंक्लूड करता है आपका दोनों लोगों को। तो यहाँ पे विद्यार्थियों में पढ़ूंगा, आप लोग विद्यार्थी लिखिएगा, गलती मत करिएगा, छोटी छोटी गलतियाँ वहाँ पे आपको आपका नंबर कम कर सकती हैं। तो विद्यार्थियों में अर्थशास्त्र के प्रति रुचि जागृत करना। दूसरा पॉइंट है विद्यार्थियों में आर्थिक नागरिकता का विकास करना। तीसरा पॉइंट है विद्यार्थियों में आत्मनिर्भरता की भावना का विकास करने में सहायता करना। चौथा पॉइंट है विद्यार्थियों को राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक समस्याओं से अवगत कराना। और पांचवा पॉइंट है विद्यार्थियों को बताना कि देश के विकास में यहाँ पे रुपए का क्या महत्व है। अगर अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन है और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को वीडियो कैसी लग रही है। अब नेक्स्ट हेडिंग आता है विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य में देखिए पहला पॉइंट लिखा गया है, इसका मतलब ये होता है आपका जो टॉपिक होता है, जो प्रकरण होता है आपका, जैसे आज का हमारा क्या प्रकरण है, मांग। तो मांग चैप्टर पढ़ाने के बाद बच्चों को आप क्या सिखाना चाहते हैं उसके बारे में आपको कम से कम दो से तीन पॉइंट, मैक्सिमम पाँच से छः पॉइंट लिखना होता है। देखिए पहला पॉइंट लिखा गया, फिर यहाँ छात्राएँ लिखा गया तो मैं विद्यार्थी पढ़ूंगा, विद्यार्थी ही सही होगा। विद्यार्थी मांग के विषय में विस्तृत जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है विद्यार्थी मांग की विशेषताओं के बारे में अध्ययन कर सकेंगे। तीसरा पॉइंट है विभिन्न बोधात्मक प्रश्नों द्वारा विद्यार्थियों की समझने, तर्क करने की क्षमताओं को विकसित करना। इतना सब लिखने के बाद अगला हेडिंग लिखिए सहायक सामग्री। सहायक सामग्री के अंतर्गत लिखिए चौक, डस्टर, श्यामपट्ट, रोलर बोर्ड, पॉइंटर इत्यादि। नेक्स्ट हेडिंग आपका आता है अब यहाँ पे पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान हेडिंग के अंतर्गत आप यहाँ पे लिखेंगे सभी विद्यार्थी मांग के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। ठीक है, अब इतना लिखने के बाद आपका सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग आता है जिसको कहते हैं प्रस्तावना प्रश्न। हेडिंग डालिए प्रस्तावना प्रश्न, इसको तीन कॉलम में डिवाइड कीजिए, क्रम संख्या, छात्राध्यापक या फिर छात्राध्यापिका कथन, छात्र अनुक्रिया। बच्चों से आप क्या प्रश्न पूछेंगे, बच्चे उसका आंसर देंगे और उस आंसर से आपको दूसरा प्रश्न बनाना है, फिर उसका आंसर मिलेगा, उससे तीसरा प्रश्न बनाना है। इस तरीके से क्रमबद्धता होनी चाहिए प्रस्तुति यहाँ पे प्रस्तावना प्रश्न में। और प्रस्तावना प्रश्न बच्चों के पूर्व ज्ञान पर आधारित होना चाहिए, यानी कि बहुत सिंपल प्रश्न होने चाहिए, कठिन प्रश्न नहीं होने चाहिए। और कम से कम तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः प्रश्न पूछा जा सकता है अपना प्रकरण निकलवाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न पूछ रहे हैं आप, रोटी कपड़ा मकान हमारी क्या है? तो बच्चे बोलेंगे रोटी कपड़ा मकान हमारी मूलभूत आवश्यकताएं हैं। दूसरा प्रश्न है मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हमें किसकी ज़रूरत होती है? तो बच्चे बोलेंगे मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हमें मुद्रा या फिर रुपए या संसाधन की ज़रूरत होती है। तीसरा प्रश्न है आवश्यकता और मुद्रा दोनों हो तो हम क्या करते हैं? फिर इसका आंसर मिलेगा आवश्यकता और मुद्रा दोनों हो तो हम वस्तु खरीद सकते हैं। फिर चौथा प्रश्न आएगा अगर वस्तु उपलब्ध न हो तो उस वस्तु को के लिए क्या करते हैं? बच्चे नहीं बता पाएंगे, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। समस्यात्मक प्रश्न जैसे होगा आपको अपना उद्देश्य कथन बोलना होता है, यानी कि आप बच्चों को ये टॉपिक बताना होता है कि कौन सा चैप्टर उनको पढ़ाने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए बताया गया है विद्यार्थियों आज हम मांग के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। अब इस चैप्टर को आप पढ़ाना स्टार्ट कर सकते हैं। हेडिंग डालेंगे यहाँ पे आप प्रस्तुतिकरण। इसको यहाँ पे टोटल चार कॉलम में डिवाइड किया गया, क्रम संख्या, छात्राध्यापक या फिर छात्राध्यापिका क्रिया, छात्र अनुक्रिया और श्यामपट्ट कार्य। पहला यहाँ पे शिक्षण बिंदु है, यहाँ पे देखिए डाल दीजिएगा शिक्षण बिंदु। ठीक है, मैं शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ शिक्षण बिंदु, इसको लिख लीजिएगा पूरा। पहला शिक्षण बिंदु है मांग का अर्थ। स्पष्टीकरण है यहाँ पे, हमारी आवश्यकता ही हमारी मांग कहलाती है। मेयर्स के अनुसार वस्तु की मांग उन मात्राओं का एक कार्यक्रम है जिन्हें क्रेता सभी संभव कीमतों पर किसी एक समय में तत्काल खरीदने के इच्छुक होते हैं। छात्र वाले कॉलम लिखा गया, विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनेंगे। यहाँ पे जो मेयर्स ने यहाँ पे दिया है परिभाषा मांग का, उसको यहाँ पे लिख सकते हैं आप श्यामपट्ट वाले कॉलम में, हमारी आवश्यकता ही हमारी मांग कहलाती है।
उदाहरण के लिए, आइसक्रीम की कीमत ऊंची है इसलिए कम व्यक्ति ही खरीदेंगे। यदि आज आइसक्रीम की कीमत कम हो हो जाए तो इसे अधिक लोग खरीदेंगे, मांग बढ़ जाएगी कीमत गिरते ही। अब यहाँ पे बहुत प्रश्न है, मांग से क्या आशय है? तो बच्चे बोलेंगे हमारी आवश्यकता ही हमारी मांग कहलाती है। दूसरा प्रश्न है यहाँ पे, कोई एक उदाहरण दीजिए। तो बच्चे बोलेंगे जैसे कि वस्तु का दाम बढ़ जाता है तो उसके ग्राहक कम हो जाते हैं और यदि वस्तु की कीमत कम हो जाती है तो उसकी मांग बढ़ जाती है। तीसरा प्रश्न है, मांग के लक्षण और विशेषताएं बताइए। बच्चे नहीं बता पाएंगे, यहाँ पे समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। तो अगला शिक्षण बिंदु यहाँ पे मांग के लक्षण और विशेषताएं ही लिख लीजिए। देखिए यहाँ पे मांग के लक्षण और विशेषताएं लिखा गया। अगला शिक्षण बिंदु स्पष्टीकरण है, मांग की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पहला, मांग मूल्य से संबंधित होता है। दूसरा प्रश्न, मूल्य के बिना मांग का कोई अर्थ नहीं है। तीसरा प्रश्न, मांग समय से संबंधित होती है। चौथा यहाँ पे पॉइंट है, पॉइंट है ये प्रश्न नहीं है, आप मांग की विशेषताएं के बारे में बता रहे हैं। मांग एक प्रभावी इच्छा है जो एक वस्तु खरीदते हेतु खरीदने हेतु सहमति और क्षमता पर निर्भर करता है। छात्र वाले कॉलम में लिखा गया, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे प्रश्न है, बहुत प्रश्न फिर से, मांग के किन्हीं दो विशेषताओं के बारे में बताइए। तो बच्चे बताएंगे मांग समय से संबंधित होती है और दूसरा मांग मूल्य से संबंधित होती है। अगला प्रश्न है, किस चीज़ के बिना मांग का कोई अर्थ नहीं होता? तो बच्चे बोलेंगे मूल्य के बिना मांग का कोई अर्थ नहीं होता। अब अगला प्रश्न है यहाँ पे देखेंगे, वस्तुओं के मांग की विशेषता विशेष परिस्थितियाँ क्या हैं। यहाँ पे देखिए लिखा है वस्तु के, यहाँ पे लिखा गया ना, वस्तु से शुरू हो रहा है ये वाला पॉइंट। वस्तु के मांग की विशेष विशेष परिस्थितियाँ क्या हैं, बच्चे नहीं बता पाएंगे, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। जैसे समस्यात्मक प्रश्न होगा फिर से अपना अगला शिक्षण बिंदु लिखेंगे, वस्तु के मांग की विशेष परिस्थितियाँ। स्पष्टीकरण है, मांग की विशेष परिस्थितियाँ निम्नलिखित चार प्रकार से हैं, चार हैं। पहला, भविष्य में वस्तु का पूर्ति में कमी होने की संभावना की स्थिति में। दूसरा, शान शौकत के प्रदर्शन के लिए। तीसरा, जीवन यापन के लिए वस्तु की अनिवार्यता के कारण। और चौथा, अज्ञानता के कारण। छात्र वाले कॉलम में लिखा गया, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे, ठीक है, छात्र लिखेगा, छात्र छात्रा दोनों लिख सकते हैं। अब यहाँ पे अगला है, यहाँ पे देखेंगे हेडिंग, लेखन एवं निरीक्षण कार्य। श्यामपट्ट पर लिखे गए सूचनाओं को छात्र विद्यार्थियों से अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखने को यहाँ पे जो शिक्षक होगा कहेगा या कहेगी और स्वयं घूमकर उसका निरीक्षण करेगा। विद्यार्थी वाले कॉलम में लिखा गया, विद्यार्थी श्यामपट्ट पर लिखे गए सूचनाओं को अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। नेक्स्ट अब आपका आता है पुनरावृत्ति प्रश्न। पुनरावृत्ति प्रश्न में यहाँ पे जो बच्चों को आपने पढ़ाया है उससे रिलेटेड कुछ आप प्रश्न उनसे पूछ लीजिए।
पहला प्रश्न है, मांग से आपका क्या आशय है? दूसरा प्रश्न है, वस्तु के मांग की विशेष परिस्थितियाँ क्या हैं? तीसरा प्रश्न है, मांग की विशेषता बताइए। चौथा प्रश्न है, जब किसी वस्तु का दाम घट जाता है तो उस विशेष अवस्था को क्या, उस विशेष अवस्था में क्या होता है? ठीक है, पुनरावृत्ति प्रश्न यहाँ पे समाप्त होता है आपका। अब नेक्स्ट आपका हेडिंग आता है, लास्ट हेडिंग, जिसको कहते हैं गृह कार्य, यानी कि होमवर्क। बच्चों को होमवर्क ज़रूर देना चाहिए, जिससे क्या होता है कि बच्चे घर पे जाते हैं जब, तो वो अगर कुछ नहीं काम देंगे तो वो जाके खेलेंगे कूदेंगे, मौज मस्ती करेंगे, अपना आपका पढ़ाई गया चीज़ भूल जाएंगे। अगर उनको गृह कार्य देंगे तो क्या होगा, ज़्यादातर बच्चे, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो होमवर्क करते नहीं हैं, लेकिन ज़्यादातर बच्चे घर पे जाके अपना होमवर्क करते हैं, जो आपने पढ़ाया है उसको रिवाइज करते हैं, रिवाइज करने का मौका मिलता है उनको गृह कार्य से। और आपका जो उद्देश्य था ये चैप्टर पढ़ाने का कि बच्चों को ये ये चीज़ें सिखाएंगे चैप्टर को पढ़ाने के बाद, वो कंप्लीट हो जाती हैं। तो यहाँ पे देखिए, एक दो प्रश्न देना चाहिए हमेशा, ज़्यादा प्रश्न नहीं देना चाहिए जिससे बर्डन ना हो। और एग्जामिनर भी जो आपका चेक करता है, आपके निरीक्षण करते हैं, तो वो भी देखते हैं कि आपने गृह कार्य दिया है कि नहीं दिया है। तो यहाँ पे एक प्रश्न पहले देखिए दिया गया है, फिर उसका दूसरा दो प्रश्न ये टोटल, उसमें पहला प्रश्न है मांग क्या है, मांग की विशेषताएं लिखिए, और दूसरा प्रश्न है मांग की एक परिभाषा लिखिए, मेयर वाली परिभाषा आप लिख सकते हैं। लास्ट में यहाँ पे जो पर्यवेक्षक होगा शिक्षक, वो यहाँ पे हस्ताक्षर करेगा, शिक्षक यहाँ पे हस्ताक्षर करेगा, पर्यवेक्षक यहाँ पे आपके क्लास का भी एक टीचर होता है और एक बाहर से टीचर आता है पर्यवेक्षक, वो यहाँ पे हस्ताक्षर कर देगा। तो ये हो गया आज का पूरा का पूरा लेसन प्लान कंप्लीट। आशा करता हूँ कि आप लोगों को आज की वीडियो से लाभ जरूर मिला होगा। अगर लाभ मिला हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको अगर शिक्षा जगत से जुड़े हुए कोई भी चीज़ें कर रहे हैं आप, बीएड कर रहे हैं, बीटीसी कर रहे हैं, Deled कर रहे हैं, तो आपको Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से लाभ जरूर मिलेगा, इस बात की मैं गारंटी लेता हूँ। ठीक है, क्योंकि मेरी कोशिश यही रहती है कि आप लोगों को वीडियो के माध्यम से आपको हेल्प करे करी जाए बिल्कुल फ्री में। और इस वीडियो की अगर आपको पीडीएफ चाहिए बिल्कुल फ्री में, तो आप लोग Roshan Ki Class टेलीग्राम चैनल से जाके बिल्कुल फ्री में इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों बताइएगा आप लोगों को वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, और इसी तरीके की वीडियो अगर आप लोगों को और चाहिए तो उसके लिए भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं एक से दो दिन के अंदर वो वीडियो आपको पहुंचा दूंगा चैनल के माध्यम से। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।